So guys welcome back to my channel, my name is Gerard and you are watching Gerard Gomes. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही एक तगड़ा कंपैरिजन लेके आया हूँ between two of the most special variants of the Tata Punch. अभी अपडेट में बहुत सारा अपडेट्स आप लोगों को पता है टाटा ने किया है from the base model till the top model. So variants मैं आपको बता देता हूँ। सो दो बहुत ही खास वेरिएंट है। सो मेरा दाएं तरफ आप जो ये गाड़ी देख रहे हो, ये जो वेरिएंट आप देख रहे हो, ये है आपका नया pure option variant. Pure option एक नया वेरिएंट इंट्रोड्यूस हुआ है, पहले नहीं था। पहले प्योर रिदम बोल के एक वेरिएंट था एंड प्योर वेरिएंट था। अभी एक ऑप्शन वेरिएंट भी इंट्रोड्यूस हुआ है जो एकदम प्योर वेरिएंट के ऊपर बैठता है। और मेरा बायां तरफ जो गाड़ी आप देख रहे हो, ये है आपका एडवेंचर एस वेरिएंट। अभी एडवेंचर एस जो है आपका जो नॉर्मल एडवेंचर वेरिएंट है, उसके ऊपर अगर आप लोग सनरूफ लेंगे देन ये एडवेंचर एस वेरिएंट आ जाता है। दोनों का मैं एक शोरूम प्राइस आपको बता देता हूँ। सो ये जो प्योर ऑप्शन वेरिएंट है इसका एक शोरूम प्राइस है सिक्स लाख सेवेंटी थाउजेंड और ये जो एडवेंचर एस वेरिएंट है इसका एक शोरूम प्राइस है सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड। सो दोनों में तकरीबन नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है। सो नाइन्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा देके आपको एडवेंचर एस में क्या मिल जाता है वो मैं इस वीडियो में बता दूंगा। एंड अगर आप नॉर्मल एडवेंचर वेरिएंट लेंगे जिसमें सनरूफ नहीं है देन उसका एक शोरूम प्राइस है डॉट सेवन लैक्स। सो अगर आप प्योर ऑप्शन के साथ नॉर्मल एडवेंचर पे जाएंगे देन उसमें आपको सिर्फ थर्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा मिल जाएगा। बट आज फिलहाल बात करेंगे एडवेंचर एस के ऊपर, क्योंकि एडवेंचर एस में भी बहुत सारा आपको फीचर्स मिल जाता है जो आपको एडवेंचर में नहीं मिलता है। सो ठीक है, सो दोनों का आज एक कंपेरिजन कर दूंगा मैं। सो वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाबी आपको एक बार दिखा देता हूँ गाइस। सो यहाँ पर चाबी, भाई थोड़ा कैमरामैन आगे आ जाओ। सो चाबी यहाँ पर कुछ है। सो ये जो प्योर ऑप्शन वेरिएंट है इसमें आपको फ्लिप की मिल जाता है, मतलब रिमोट सेंटर लॉकिंग आपको मिल जाता है। So as you can see flip key आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड एडवेंचर एस वेरिएंट में तो भाई आपको यहाँ पर ये चाबी मिल ही जाता है। दोनों का जो सेकेंडरी की है वो आपको एकदम सिमिलर मिलता है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। सो वीडियो शुरू करने से पहले गाइस चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, because subscription is absolutely free. So और वेट नहीं करते एंड वीडियो शुरू करते। तो भाई शुरू करते हैं दोनों के एक्सटीरियर के बारे में बात करके। सो पहला प्योर ऑप्शन ही देख लेते हैं। सो यहाँ पर जो सामने का एक्सटीरियर है काफ़ी आपको सिंपल मिलता है, कोई भी क्रोम लाइनिंग आपको नहीं मिलता है। टाटा का लोगो यहाँ पर है, जो ह्यूमैनिटी लाइन है ये आपको ग्लॉस ब्लैक कलर पे मिलेगा। ये जो ग्रिल है ये भी आपको ग्लॉस ब्लैक पे ही मिलता है। यहाँ पर कोई भी एलईडी ट्रीटमेंट आपको नहीं मिलेगा, डीआरएल भी आपको नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको सिर्फ एक पायलट लैम्प मिल जाता है, इंडिकेटर आपको हैलोजन पे मिलता है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो फुल हैलोजन रिफ्लेक्टर सेटअप आपको हेडलाइट्स मिल जाता है। ये आपका low beam high beam same है। यहाँ पर ग्रिल जो है सामने का ये जो पार्ट है ये आपको फुल मैट ब्लैक पे मिलता है, कोई भी ग्लॉस ब्लैक ट्रीटमेंट आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। चलते हैं अभी भाई एडवेंचर एस वेरिएंट पे। एडवेंचर एस का जो सामने का जो हुलिया है एकदम आपको प्योर ऑप्शन का जैसा ही मिलता है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस आपको इसमें भी नहीं मिलेगा। सेम आपको ह्यूमैनिटी लाइन यहाँ पर आपको ग्लॉस ब्लैक पे मिलता है, टाटा का न्यू लोगो है। यहाँ पर भी आप देख सकते हो कोई भी फॉग लाइट्स इस वेरिएंट पे भी नहीं मिलता है, उसमें भी नहीं मिलता है। एज एन एक्सेसरी आप लगवा सकते हो। सेम हैलोजन सेटअप पे यहाँ पर आपको लाइट्स मिलता है, रिफ्लेक्टर सेटअप है। इसका जो सामने का जो बम्पर है ये भी आपको मैट ब्लैक पे ही मिलता है। सो दोनों का जो एक्सटीरियर है ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, ठीक है। सो नाइन्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा दे के भी यहाँ पर ज़्यादा कुछ आपको नहीं मिल रहा है। So yeah this is about the front profile. अभी चलते हैं गाइस गाड़ी के साइड प्रोफाइल पे क्या क्या आपको मिल जाता है देख लेते हैं। तो साइड प्रोफाइल में पहला चीज़ जो आपका आंखों में लगेगा वो है इसका टायर। सो ये जो प्योर ऑप्शन वेरिएंट है, अगर आप नॉर्मल प्योर वेरिएंट पे जाएंगे वहाँ पर कोई भी आपको व्हील कवर नहीं मिलता है, बट अभी क्या है आपको प्योर ऑप्शन वेरिएंट से व्हील कवर मिलना शुरू हो जाता है।
As you can see gloss black पे व्हील कवर है। यहाँ पर भी एडवेंचर एस पे भी आपको व्हील कवर मिलता है, नॉर्मल एडवेंचर वेरिएंट पे भी मिलेगा क्योंकि ऑब्वियसली प्योर ऑप्शन में आपको मिलता है। टायर का जो प्रोफाइल है one eighty five seventy R fifteen and यहाँ पर भी one eighty five seventy R fifteen का ही आपको टायर मिलता है। एंड ऑब्वियसली सस्पेंशन ट्रैवल भी आपको अच्छा खासा मिल जाता है। अभी जो ओ आर वी एम्स है, ओ आर वी एम्स में डिफरेंस है क्योंकि यहाँ पर आपको ब्लैक कलर पे ओ आर वी एम्स मिलता है, यहाँ पर आपको बॉडी कलर में ओ आर वी एम्स मिलेगा। दोनों आपको यहाँ पर भाई हाथ से ही ओपन और क्लोज करना पड़ेगा। एज यू कैन सी हाथ से ही आपको ओपन और क्लोज करना पड़ेगा। बट एक जो अच्छा चीज़ है वो है कि पहले प्योर वेरिएंट पे इंडिकेटर फेंडर पे आता था, बट अभी यहाँ पर आपको मिल जाता है। Even in the pure variant also ये आपको अभी इंडिकेटर ओ आर वी एम पे मिल जाता है। एंड यहाँ पर तो ऑब्वियसली आपको ओ आर वी एम पे ही मिलेगा। बट दोनों का जो मिरर है वो आप इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हो, फिलहाल अंदर से करना पड़ेगा। डोर हैंडल जो है प्योर ऑप्शन में आपको मैट ब्लैक पे मिलता है, यहाँ पर बॉडी कलर में है। दोनों गाड़ियों पे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है। बी पिलर आपको यहाँ पर मैट ब्लैक पे मिलता है, यहाँ पर बी पिलर आपको मैट ब्लैक पे मिलता है, कोई डिफरेंस नहीं है। अभी ये जो एडवेंचर एस वेरिएंट है यहाँ पर ये रूफ रेल आपको मिल जाता है। अगर आप नॉर्मल एडवेंचर पे जाएंगे वहाँ पर आपको रूफ रेल नहीं मिलेगा, एडवेंचर एस में आपको रूफ रेल मिल जाता है। एंड ऑब्वियसली सनरूफ आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर कोई <laughs> मतलब रूफ रेल आपको नहीं मिलेगा, बट वो as an accessory I guess आप लगवा सकते हो। अभी पीछे के टायर्स पे अगर हम लोग जाएंगे देन पीछे भी आपको सेम प्रोफाइल का ही टायर मिलता है, कोई डिफरेंस नहीं है। पीछे आपको दोनों में ड्रम ब्रेक मिल जाता है। अब इसका जो रियर प्रोफाइल है, पहले बात करते हैं प्योर ऑप्शन के बारे में। सो काफ़ी सिंपल सा रियर प्रोफाइल है, कोई भी रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको इस वेरिएंट पे नहीं मिलेगा, सिर्फ टाटा का लोगो है, कोई भी रियर वाइपर वॉशर डिफॉगर नहीं मिलेगा, सिर्फ एक हाई माउंट स्टॉप लैम्प दिया गया है। दो पार्किंग सेंसर है, एक है यहाँ पर, एक है यहाँ पर, नीचे आपको यहाँ पर रिवर्स लाइट दिया गया है। एंड इसका जो टेल लाइट सेटअप है फुल आपको हेलोजन पे ही मिलता है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो सारा लाइट्स यहाँ पर हेलोजन ही है। बूट अगर हम लोग ओपन करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो बूट पे आपको कोई पार्सल शेल्फ या फिर कोई सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट नहीं मिलेगा, फुल बेंच टाइप सीट्स है। लोडिंग लिप भाई थोड़ा सा है, मेरा हाथ का साइज के हिसाब से लोडिंग लिप है, सो थोड़ा आपको दिक्कत हो सकता है। कोई बूट लैंप आपको नहीं मिलेगा, बट दोनों तरफ आपको यहाँ पर हुक्स दिया गया है। सो ये है कुछ प्योर ऑप्शन का बूट। अभी चलते हैं गाइस एडवेंचर एस का रियर लुक चेकआउट कर लेते हैं। सो यहाँ पर भी एकदम सिमिलर है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर भी आपको डुअल पार्किंग सेंसर्स मिलता है, कोई भी कैमरा नहीं मिलेगा। पंच का ब्रांडिंग है। यहाँ पर भी आपको tail light setup full halogen पे ही मिलता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इंडिकेटर भी हैलोजन है एंड इसमें भी कोई रियर वाइपर डिफॉगर नहीं मिलता है, सिर्फ आपको एक हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है। बूट अगर हम लोग ओपन करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो जो एडिशन है वो है parcel shelf. So you get this parcel shelf over here. Bench type seats इसमें भी मिलता है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट इसमें भी आपको नहीं मिलेगा, फिक्स्ड हेडरेस्ट है। एंड यहाँ पर जो मिल जाता है वो है boot lamp. So as you can see boot lamp मिल जाता है। यहाँ पर एक किलो का एक मतलब हुक है, यहाँ पर भी और एक हुक आपको मिल जाता है। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा ही बूट है। लोडिंग लिप आपको <laughs> प्योर ऑप्शन का जैसे ही मिलता है, तो लोडिंग लिप में थोड़ा सा दिक्कत आपको हो सकता है। सो ये है गाइस दोनों का रियर प्रोफाइल। कैसा लगा आपको, कौन सा वैल्यू फॉर मनी है, मुझे आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी प्योर ऑप्शन का रियर सीट चेकआउट कर लेते हैं। सो रियर डोर अगर हम लोग ओपन करेंगे, अंदर में आपको डुअल इंटीरियर मिल जाता है ब्लैक और व्हाइट कलर पे, आपको ग्लॉस ब्लैक पे डोर हैंडल मिल जाता है। तो ये जो प्योर ऑप्शन वेरिएंट है, इस वेरिएंट से आपका फोर पावर विंडो शुरू हो जाता है। प्योर वेरिएंट अगर आप लेंगे तो उसमें सिर्फ सामने दोनों तरफ आपको पावर विंडो मिल जाता है। बॉटल होल्डर है, स्पीकर का प्लेसमेंट है, सीट्स आपको भाई फैब्रिक फिनिश में ही मिलेगा, नॉर्मल एकदम फैब्रिक है, कोई भी डिज़ाइन विज़ाइन नहीं है। फिक्स्ड हेडरेस्ट है, मैंने आपको बोला था कोई आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलेगा। एंड बीच में आपको कोई भी यहाँ पर एसी वेंट ये सब आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ बीच में आपको एक यहाँ पर फ़ोन रखने का जगह मिल जाता है। और एक जो स्पेशल चीज़ है कि एकदम फ्लैट आपको पीछे का रियर मतलब फ्लोर मिल जाता है। So this is really good, तीन बंदे बैठ सकते हैं, काफ़ी प्रैक्टिकल है। तो इसको करते हैं क्लोज एंड Adventure S का रियर डोर ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिफरेंस है, यहाँ पर आपको व्हाइट मिलता है, यहाँ पर आपको ग्रीन टेक्सचर दिया गया है। पावर विंडो इसमें भी है, ग्लॉस ब्लैक पे डोर हैंडल है, नीचे स्पीकर का प्लेसमेंट, डुअल बॉटल होल्डर्स है। सीट्स आपको इसमें थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा, फुल ब्लैक कलर सीट्स नहीं है, थोड़ा सा टेक्सचर है यहाँ पर। यहाँ पर भी आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट ही मिलता है, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स है, so that is there. And बीच में जो एडिशन है वो है rear AC vent. So Adventure S variant से आपका रियर एसी वेंट शुरू हो जाता है एंड नीचे आपको एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट भी दिया गया है ब्लोअर कंट्रोल के साथ। ऊपर अगर हम लोग देखेंगे आपको यहाँ पर मिल जाएगा सनरूफ ऑब्वियसली, जिसका कंट्रोल मैं अंदर जाकर आपको दिखा दूंगा। सो गाइज ये है कुछ side profile, rear look and दोनों का रियर सीट। कौन सा आपको बेटर लगा आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी चलते हैं मेन पार्ट पे, वो है इसका फ्रंट सीट पे। मतलब अभी देख लेते हैं प्योर ऑप्शन में आपको फ्रंट सीट में क्या क्या मिल जाता है। सो गाइज अभी मैं बैठा हूँ inside the pure option variant. System तो कुछ नहीं मिलता है आपको। सो इसका जो इंटीरियर है आपको डुअल फिनिश पे मिलेगा, ब्लैक और वाइट कलर पे। काफ़ी प्रीमियम ही है, आपको लगेगा नहीं भाई कि ये बेस वेरिएंट है। ग्लव बॉक्स के बारे में अगर बात करूँ, स्पेस काफ़ी अच्छा है, बट कोई कूलिंग फंक्शन या लाइट आपको नहीं मिलेगा। काफ़ी मतलब प्लेन सा ग्लव बॉक्स है, बट स्पेस के मामले में काफ़ी सही है। सिस्टम तो आपको मिलता नहीं है, बट आप as an accessory after market में आप जो कोई भी सिस्टम लगवा सकते हो। हैजल लाइट का स्विच है, यहाँ पर फुल आपको ग्लॉस ब्लैक एलिमेंट दिया गया है, कहीं भी आपको कोई मतलब प्रीमियमनेस नहीं मिलेगा, बट ग्लॉस ब्लैक एलिमेंट है। हैजल लाइट का स्विच है। ऑब्वियसली भाई बेस वेरिएंट है, सो कोई भी आपको यहाँ पर ऑटो एसी नहीं मिलेगा। सो ब्लोअर कंट्रोल यहाँ पर आप देख सकते हो, ब्लोअर यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। ये आपका टेम्परेचर कंट्रोल है, एसी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, एसी ऑफ करने का स्विच है एंड कहाँ पर आप हवा भेजना चाहते हो ये सब बटन के साथ चेंज कर सकते हो। अभी ऑब्वियसली कोई सिस्टम नहीं है तो कोई पोर्ट्स भी आपको नहीं मिलता है, सिर्फ आपको एक पॉकेट मिलता है, यहाँ पर अपना फ़ोन वॉलेट रख सकते हो। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट आपको यहाँ पर दिया गया है, थोड़ा सा पॉकेट है यहाँ पर डुअल का फोल्डर्स के साथ। ऊपर आपको इस वेरिएंट पे कोई भी मैनुअल डिमिंग या फिर ऑटो डिमिंग नहीं मिलेगा, प्लेन सा एक मिरर है यहाँ पर। हेलोजन में यहाँ पर रीडिंग लैंप है, वाइजर में आपको मिलेगा कुछ भी नहीं, एटलीस्ट मिरर देना चाहिए था बट एनीवे। एंड यहाँ पर सिर्फ एक टिकट होल्डर आपको मिलता है। स्टीयरिंग व्हील भाई एकदम प्लेन है, स्टीयरिंग व्हील में आपको कोई भी बटन्स नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप एडवेंचर वेरिएंट पे जाएंगे, एडवेंचर वेरिएंट से आपका आ, मतलब स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल शुरू हो जाता है। बट फिलहाल आज तो हम लोग कंपेरिजन कर रहे हैं with the Adventure S variant. So yeah anyway, तो इसमें कोई बटन आपको नहीं मिलता है। हॉर्न भाई काफ़ी भद्दा सा मिलता है, हॉर्न प्लीज़ आप मतलब आफ्टर मार्केट में चेंज करवा लीजिए, आप बहुत ही बेकार सा हॉर्न है। हाइट एडजस्ट आपको सिर्फ मिलता है, रीच का एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको नॉर्मल सा वाइपर मिलता है, नो ऑटो वाइपर्स। यहाँ पर आपको हेडलाइट का कंट्रोल्स दिया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है भाई आप लोगों को पता ही है, ज़्यादा कुछ बोलने का इसमें है नहीं। सो बीच वाला जो स्क्रीन है आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। So as you can see outside temperature, average fuel economy for A, trip A, trip B, odo reading, distance to empty, ये सब आपको यहाँ पर दिखा देगा। स्विचेस के बारे में अगर बात करूँ, मतलब बटन्स के बारे में, सिर्फ आपको दो बटन मिलता है, एक है आपका इको मोड का बटन एंड एक है आपका ऑटो आइडल ऑन ऑफ करने का बटन। यहाँ पर एक पॉकेट है, कॉइन फाइन रख सकते हो।
ओ मैंने आपको बोला था आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल मिरर्स है। एंड यहाँ पर आपको वन टच, हाँ अप डाउन मिल जाता है, वन टच नहीं है, नॉर्मल आपको मिलता है। So that is there. So guys ये था मेरा detailed interior review of the pure option variant. अभी चलते हैं भाई एडवेंचर एस जो है उसमें देख लेते हैं भाई आपको क्या एक्स्ट्रा मिल जाता है। So right now I am sitting inside the Adventure S variant. अभी एडवेंचर एस का जो डैशबोर्ड है यहाँ पर थोड़ा सा आप डिफरेंस देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको ये ग्रीन टेक्सचर मिल जाता है, उसमें व्हाइट था इसमें ग्रीन है। एंड ये तो ब्लैक ही पार्ट है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। ग्लव बॉक्स अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पर भी कोई कूलिंग फंक्शन या लाइट आपको नहीं मिलता है, बट स्पेस के मामले में it's absolutely same, no difference. यहाँ पर जो एडिशन हो जाता है वो है कि ये छोटा सा आपको स्क्रीन मिल जाता है, ये टच स्क्रीन नहीं है, टू डिन का सिस्टम है, बट ये फ्लोटिंग डिस्प्ले आपको मिल जाता है एडवेंचर एस वेरिएंट पे। So that is good. Obviously Bluetooth आपको ए एम एफ एम मिल जाएगा, बट ऑब्वियसली इतना छोटा स्क्रीन में आपका wireless Android Auto Apple CarPlay काम नहीं करेगा। So that is there. But हाँ आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, हैजल लाइट का स्विच है, एसी वेंट का डिज़ाइन जो है एकदम सेम है with the pure option, no difference. यहाँ पर आपको कंट्रोल्स मिलेगा इसको कंट्रोल करने के लिए। सो ये आपका ट्यूनर सेटिंग्स है, सो यहाँ से अपना ट्यूनर जो है आप सेट कर सकते हो, ये आपका वॉल्यूम कंट्रोल है। एंड यहाँ पर आपको ट्रैक फैक चेंज करने का बटन मिल जाएगा। इस वेरिएंट पे भी आपको मैनुअल एसी मिलता है, so no difference there. So you get a manual AC over here. ये आपका ब्लोअर कंट्रोल है, टेम्परेचर कंट्रोल है, एंड कहाँ पर आप हवा ववा भेजना चाहते हो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। अभी जो एडिशन है यहाँ पर वो है ports. So as you can see आपको दो पोर्ट मिल जाता है over here as compare to the pure option variant. Twelve volt का एक सॉकेट है, पॉकेट है यहाँ पर। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है। गियर गियर बॉक्स में भी थोड़ा सा डिफरेंस है, यहाँ पर आपको ये प्रीमियम सा थ्री डी इफेक्ट मिल जाता है जो आपको प्योर ऑप्शन में नहीं मिलेगा। अभी जो डिफरेंस है, मतलब अगर हम लोग एडवेंचर एस वेरिएंट देखेंगे, जो एडवेंचर में भी आपको नहीं मिलता है वो है ये सेंटर, मतलब सेंटर कंसोल। तो अगर आप नॉर्मल एडवेंचर वेरिएंट पे देखेंगे वहाँ पर आपको ये आर्मरेस्ट और ये सेंटर कंसोल आपको नहीं मिलता है, ये सिर्फ आपको एडवेंचर एस पे ही मिलता है। सो अगर आप नॉर्मल एडवेंचर वेरिएंट लेंगे प्योर ऑप्शन छोड़ के, देन उसमें ये आपको नहीं मिलेगा, उसके लिए आपको एडवेंचर एस ही लेना पड़ेगा। बीच में आपको यहाँ पर स्पेस मिल जाता है, डुअल कप होल्डर्स है, मैनुअल हैंड ब्रेक है। यहाँ पर आपको मैनुअल डिमिंग आईआरवीएम मिल जाता है, एलईडी में रीडिंग लैंप है, एंड ऑब्वियसली बाय एडवेंचर एस है, so you get a sunroof over here. So sunroof आप यहाँ से ओपन कर सकते हो, सो वन टच है, so your sunroof will open. And इसको क्लोज करने के लिए आप इसको प्रेस कीजिए, your sunroof will close. Visor में आपको मिलेगा मिरर, बट लाइट नहीं है। And over here as you can see आपको एक टिकट होल्डर मिलता है, मिरर या लाइट आपको नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील इज सेम, मतलब as compare to the texture it is same, but यहाँ पर आपको स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाता है क्योंकि ऑब्वियसली इसमें आपको सिस्टम मिल जाता है, but no cruise control even on this variant also. Adjustment obviously for height not for reach. अभी यहाँ पर दो चीज़ आपको एडिशन मिल जाएगा, मतलब अगर आप लोग एडवेंचर के साथ भी अगर हम लोग एडवेंचर एस कंपेयर करेंगे देन इसमें जो एक्स्ट्रा मिल जाता है वो है ऑटो वाइपर्स। वो this is not present in Adventure variant. ये सिर्फ आपको एडवेंचर एस में मिल जाता है एंड ऑटो हेडलाइट्स भी आपको मिल जाता है, मतलब rain sensing wipers and auto headlamps are available in the Adventure S variant. Pure option में तो है ही नहीं, एडवेंचर में भी नहीं है, बट एडवेंचर एस में आपको मिलता है। यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पर डिजिटल मिलता है, no difference there, you can change everything from here. So यहाँ से सारा इन्फॉर्मेशन आपका चेंज हो जाएगा। बटन्स के बारे में बात करूँ, बटन प्लेसमेंट इज सेम। यहाँ पर आपको इको मोड का बटन मिलता है एंड ऑटो आइडल का बटन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर भी एक पॉकेट मिलता है, फ़ोन फोन आप रख सकते हो, कॉइन्स भी रख सकते हो। Electronically adjustment for the mirrors as you can see, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। So you can adjust it from here and यहाँ पर सारा बटन आपको सेम मिलता है, विंडो लॉक का स्विच है। So this is the interior of the Adventure S variant. कैसा लगा आपको इंटीरियर मुझे आप ज़रूर बताइए। वैल्यू फॉर मनी लगा कि नहीं as compare to the pure option, वो भी मुझे बताइए। सो अभी चलते हैं गाइस गाड़ी के बाहर और मैं मेरा वर्डिक्ट आपको दे देता हूँ। सो गाइस ये था मेरा detail comparison between the pure option and the Adventure S variant. अभी प्योर ऑप्शन के साथ अगर मैं कंपेयर करूँ, सबसे ज़्यादा चेंज जो है वो आपको अंदर में ही मिलेगा, ज़्यादा बाहर में उतना चेंज नहीं है। एंड फीचर्स के मामले में ऑब्वियसली भाई इसमें आपको सनरूफ मिल जा रहा है, आपको अंदर में बहुत सारा एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाता है as compare to this car. So मैं बोलूँगा कि अगर आप थोड़ा बजट एक्सटेंड कर सकते हो देन आप ज़रूर एडवेंचर एस वेरिएंट पे जा सकते हो। बट अगर आपका थोड़ा बजट कंस्टेंट है देन आप प्योर ऑप्शन भी ले सकते हो, क्योंकि इसमें भी आपको बहुत सारा आप खुद से भी मॉडिफिकेशन कर सकते हो, जैसे टच स्क्रीन ये सब आप अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो। सो आज के लिए मेरा डिटेल कंपैरिजन यही था। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं मिलूंगा आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो पे। टिल देन, चाओ।